bearings के अंदर thrust bearing होते हैं और thrust bearing हमारे दो टाइप्स के होते हैं, बॉल thrust bearing और roller thrust bearing. दोनों का डिफरेंस बताएंगे, दोनों की पूरी जानकारी देंगे और कहां पर किसका यूज होता है पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो में। तो वीडियो में रहिए अंत तक। दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel technical Shadab sir में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Thrust bearing की आज बात करेंगे हम। Thrust bearing हमारी दो कैटेगरीज में चली जाती है, एक आती है बॉल thrust bearing और दूसरा आता है roller thrust bearing. सबसे पहले बॉल thrust bearing और roller thrust bearing की पहचान जानते हैं कि अगर bearing नंबर कोई लिखा है वो बॉल thrust bearing है या फिर रोलर है। तो अगर बताएं कि बॉल thrust bearing की जो हमारी पहचान है वो हमारे इक्यावन की सीरीज या बावन की सीरीज या तिरपन की सीरीज से स्टार्ट होती है। एग्जाम्पल के तौर पर एक bearing ले लेते हैं इक्यावन दो सौ छह, ये bearing है, इसमें इक्यावन आ रहा है यहां पर स्टार्टिंग पर, तो यानी कि इक्यावन आ रहा है, इसमें बावन भी आ सकता है और तिरपन भी आ सकता है। तो ये हमारी बॉल thrust bearing की पहचान हो गई। इसी तरह अगर roller thrust bearing की हम बात करें तो इसमें उनतीस की सीरीज कंपलसरी होती है। इसका भी कोई एक एग्जांपल ले लेता हूं, उनतीस चार सौ अट्ठारह, इसमें उनतीस की सीरीज होगी स्टार्टिंग में, यानी कि जो दो नंबर है वो उनतीस होंगे और इसके जो होंगे इक्यावन, बावन और तिरपन होंगे। एक बात और है बेसिक सी जान लेने की कि इनमें फाइव डिजिट नंबर होते हैं। छोटी सी बात है लेकिन फाइव डिजिट नंबर होते हैं। अगर इसमें से चार डिजिट रह गई तो ये बॉल thrust bearing नहीं होगा। इसी तरह अगर इसकी बात करें roller thrust bearing की तो ये पांच डिजिट इसमें भी होगी, यानी कि उनतीस चार सौ अट्ठारह होगा। अगर इसमें कोई एक नंबर हमारा छूट जाता है तो वो roller thrust bearing के अंदर नहीं आएगा। एक छोटा सा एग्जांपल उनतीस का लेके देखता हूं। देखिए ये मेरा bearing है उनतीस जीरो दो, क्या ये roller thrust bearing है? तो ये बिल्कुल भी roller thrust bearing नहीं होगा क्योंकि इसमें चार डिजिट है। यहां पर देखेंगे वन टू थ्री फोर, तो चार डिजिट है, इसलिए ये roller thrust bearing नहीं होगा। ये हमारा आता है बॉल thrust bearing, इसको मैं यहां लिखूंगा उनतीस जीरो दो। तो कभी-कभी क्या होता है कि bearing का पूरा नंबर जानना भी जरूरी होता है, क्योंकि कोई भी अगर डिजिट हमारी छूटी है या कोई भी जो आगे आगे bearings के कुछ भी लिखा है या बाद में लिखा है, अगर वो छूटा है तो हम नहीं बता पाते कि ये bearings कौन सी कैटेगरी का है या कहां पर यूज होगा। तो पूरा bearing नंबर जान लेना जरूरी होता है। अगर मैं बात करूं उनतीस की सीरीज की तो इसमें पांच डिजिट थे, यहां पर चार आते ही ये हमारा बॉल thrust bearing आ जाता है। ये चार या पांच परसेंट में आते हैं इस तरह के bearings, कुछ ही कैटेगरीज ऐसी bearings की होती है। अगर मैं बात करूं उनतीस का एक सीरीज आती है हमारी उनतीस बत्तीस की सीरीज है। अगर इस bearing के आगे यहां पर लिखा गया है एनसीएफ और आगे लिखा है यहां पर सीवी, तो ये वाली सीरीज जिसके लिखा है एनसीएफ उनतीस बत्तीस, ये आ जाती है cylindrical rollers bearing. ये कुछ स्पेशल टाइप्स bearing होते हैं, हर जगह मिलते भी नहीं और जगह यूज भी नहीं होते। ये खासकर गियर बॉक्स के लिए यूजेज होते हैं इस तरह के bearings. आगे लिखा होगा एनसीएफ, ये आ जाता है हमारा cylindrical rollers bearing. ना तो ये बॉल thrust bearing होगा और ना roller thrust bearing होगा, इसलिए पूरा नंबर जान लेना भी जरूरी होता है। यूज के बारे में जान लेते हैं। देखिए बॉल thrust bearing हमेशा वहां यूज होता है जहां पर कोई लोड नहीं होता, यानी कि लोड कौन सा, खासकर एक्सियल लोड। लोड दो प्रकार के होते हैं, एक रेडियल लोड, एक एक्सियल लोड। जहां पर कोई एक्सियल लोड कोई खास नहीं होता वहां पर यूज होगा बॉल thrust bearing.
और जहां पर मैक्सिमम सबसे ज्यादा thrust bearing रोलर वाला, रोलर की बात करूंगा तो सबसे ज्यादा roller thrust bearing वहां यूज होगा जहां सबसे ज्यादा एक्सियल लोड होगा, और सबसे ज्यादा एक्सियल लोड वहां होता है जो मशीनरी हमारी वर्टिकल चलती है, यानी कि एक मशीनरी की शाफ्ट हमारी हॉरिजॉन्टल होगी। पंप्स की अगर एग्जांपल ले लेता हूं तो पंप्स हमारा हॉरिजॉन्टल शाफ्ट होती है और ऐसे मूवेबल होता है, तो इसलिए ये हॉरिजॉन्टल है, इसमें roller thrust bearing ना भी यूज हो तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। जिस मशीनरी की शाफ्ट हमारी वर्टिकल में होगी उसके जो सबसे नीचे का bearing होगा वो हमारा roller thrust bearing होगा, और लगाने भी चाहिए, लाइफ भी अच्छी मिलेगी। नहीं लगाएंगे तो हमारा जो एक्सियल लोड है वो ऐसे bearings पर आ जाता है, जिससे bearing जल्दी ब्रेक होते हैं। तो roller thrust bearing axial load को गेन करने का बहुत अच्छी कैपेबिलिटी होती है, इसलिए उसको सबसे नीचे रखा जाता है। जिसकी शाफ्ट वर्टिकल होगी मशीनरी की, उसमें सबसे नीचे का bearing roller thrust bearing रखेंगे तो लाइफ अच्छी मिलेगी। इसलिए हमारा ये मैक्सिमम एक्सियल लोड पर काम करता है और ये मैक्सिमम एक्सियल लोड पर काम नहीं करता, ये ओनली रेडियल लोड पर काम करता है, यानी कि जहां पर सिर्फ मूवेबल हो, एक मशीन को दूसरी मशीन तक लेके जाना, उस पर कोई लोड का इफेक्ट ना हो, तो वहां पर हमारा बॉल thrust bearing का यूज कर सकते हैं। इसकी कुछ सीरीज की बात है कि कौन सी सीरीज roller thrust bearing में होती है, कौन सी बॉल में होती है, और कुछ अपवाद ऐसे भी होते हैं कि उनतीस की सीरीज आने पर ये हमारा एनसीएफ लिखेगा तो cylindrical roller bearing भी हो जाएगा, यही बॉल हो जाएगा। अगर एनसीएफ हटा दिया और उनतीस जीरो दो है तो ये हमारा बॉल thrust bearing हो जाता है। अगर चार डिजिट है तो डिजिट भी देख लेना है और सीरीज भी देख लेनी है और इसके यूजेस भी देख लेना। ये थी कुछ मोटी मोटी सी और बेसिक सी बातें इस वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वीडियो मिलेगा, तब तक के लिए।